आहा हा, आ रहा है ना मुंह में पानी, इनको देख करके पहचान तो गए होंगे दही बड़े हैं, लेकिन कुछ खास तरीके के दही बड़े हैं। जी हाँ, ये हैं नवरात्रि व्रत के लिए स्पेशल दही बड़े। आपने शायद ही कभी सुना होगा कि व्रत में भी दही बड़े बना सकते हैं। नवरात्रा चल रहे हैं तो आज मैं बनाने जा रही हूँ व्रत वाले दही बड़े, और ये बिल्कुल वैसे ही सॉफ्ट और मुलायम बनने वाले हैं जो मुंह में डालते ही घुल जाएँ, और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा होता है इनका। तो फ्रेंड्स नमस्कार, Niti's cooking में आपका स्वागत है। तो चलिए नया फ्लेवर टेस्ट कर लेते हैं। तो दही बड़े बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप समा के चावल, बर्नयार्ड मिलेट उर्फ सामवत, वारी, वरई, वरीचे, तेंदुल, पता नहीं कितने नाम में मैंने सब लिख दिए हैं। आपके एरिया में जिस नाम से मिले उस नाम से आप इनको ले सकते हैं। तो ये देखिए छोटे छोटे इस तरह से दाने होते हैं इसके, और ये बहुत ही जल्दी जो है पक जाते हैं, बिल्कुल जैसे रवा होता है ना ऐसे ये बिल्कुल बहुत जल्दी से पक जाते हैं और आसानी से किसी भी ग्रॉसरी स्टोर पर मिल जाते हैं ये। तो फ्रेंड्स वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक बटन जल्दी से दबा दीजिए। तो ये मैंने ये समा के चावल ले लिए हैं और इसको मैंने लिया है लगभग एक कप के आसपास लिया है चावल, और साथ ही मैंने लिया है ये वन फोर्थ कप साबूदाना, या फिर इसको चार चम्मच अगर नापें चम्मच से तो मैंने चार चम्मच लिया है। तो ये देखिए ये चम्मच मैंने ली है, इससे मैंने नापा है। अगर आप आधा कप समा के चावल ले रहे हैं तो आप दो चम्मच साबूदाना ले लीजिए, ये रेशो बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इनको भिगोएंगे लगभग दो घंटे के लिए, ये मिनिमम टाइम है, थोड़ा ज़्यादा भी हो जाए तो भी फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये देखिए दो घंटे के बाद ये दोनों चीज़ें अच्छे से भीग चुकी हैं, और जितने पानी में मैंने इनको भिगोया था तो साबूदाने ने तो ऑलमोस्ट पानी सोख कर लिया है, क्योंकि हमें एक्स्ट्रा पानी अगर बचा हुआ है तो वो आपको फेंकना है, काम में नहीं लेना है। समा के चावल में थोड़ा सा पानी बच रहा है ये, तो हम इसको रिमूव कर देंगे, क्योंकि हमें बैटर जो है थोड़ा सा गाढ़ा चाहिए। ये देखिए भीग गए हैं चावल अच्छे से। जैसे कि हम नॉर्मल दही बड़े बनाते हैं तो उसका बैटर भी थोड़ा थिक होता है, तो ये पानी जो है मैं इसको हटा दूँगी। दोनों ही पानी, ये देखिए साबूदाने में बहुत ही ज़रा सा पानी है तो इसको भी मैं हटा दूँगी, और इनको दोनों चीज़ों को हम एक साथ ट्रांसफ़र कर देंगे मिक्सी के जार में। आप एक साथ दोनों को भिगो भी सकते हैं, मैंने एक साथ इसलिए नहीं भिगोए ताकि मैं अलग-अलग आपको दोनों को अच्छे से दिखा सकूं। पहले तो आप बिल्कुल पानी मत डालिए इसमें, ऐसे ही पीसने की कोशिश करिए, जैसे हम दाल पीसते हैं ऐसे धीरे-धीरे करके इसको पीसने की कोशिश करिए, और एकदम बारीक पेस्ट बनाना है आपको, जितना बारीक हो सकता है। फिर आपको थोड़ी सी पानी की ज़रूरत पड़े पीसते समय तो ठंडा पानी डाल सकते हैं ताकि आपकी मिक्सी गर्म ना हो। वैसे ये बहुत ही आसानी से पिस जाता है, दो चार चम्मच पानी की ज़रूरत पड़ सकती है। तो देखिए मैंने दोनों को अच्छे से बारीक पीस लिया है और बहुत बढ़िया फाइन पेस्ट बन गया है ये। आपको बिल्कुल इन दही बड़ों का टेस्ट ऐसा नहीं लगेगा कि हम समा के चावल से बना रहे हैं। ये देखिए कितना अच्छा पेस्ट बन चुका है ये। बस ऐसा ही आपको पेस्ट बनाना है। बहुत ज़्यादा बारीक तो ये नहीं पिस पाता है क्योंकि समा के चावल के दाने बहुत छोटे-छोटे होते हैं, तो बहुत ज़्यादा बारीक नहीं हो पाता है। तो बस इस तरह का पेस्ट बनने के बाद आप इसको ट्रांसफ़र कर दीजिए एक बाउल में, क्योंकि हमें इसमें और भी बहुत सारे इंग्रेडिएंट डालने हैं ताकि दही बड़े बहुत टेस्टी बने। तो पहले हम इसको करेंगे, सब चीज़ें डालने से पहले इसको बढ़िया से आपको फेंटना है।
कम से कम भी तो छः से सात मिनट, आठ मिनट आप इसको इतना फेंटिए बढ़िया से ताकि हमारे दही बड़े एकदम फ्लफ़ी बनेंगे, सॉफ्ट बनेंगे। ये काम थोड़ा सा मेहनत वाला है क्योंकि देखिए दाल से जब दही बड़े बनाते हैं ना तो वो दही बड़े अपने आप ही बढ़िया से फ्लफ़ी बनते हैं, लेकिन हम तो बना रहे हैं यहाँ पे चावल से तो वो फ्लफ़ी नहीं बन पाएंगे। तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट स्टेप है, आपको ध्यान रखना है। बढ़िया से इसको अच्छे से फेंट लीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको बहुत अच्छे से फेंट लिया है काफ़ी देर तक। तो मैंने ये विस्क से इसको फेंटा है, आप अगर हाथ से फेंट रहे हैं तो आप हाथ से भी इसको फेंट सकते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया कंसिस्टेंसी है अभी, लेकिन अभी थोड़ा सा और थिक हो जाएगा। तो पहले अब इसमें डाल लेते हैं हम एक चम्मच ग्रेटेड जिंजर, मैंने बा-, बारीक से बढ़िया ग्रेट कर लिया। अब मैं डालूंगी लगभग बारह से पंद्रह किशमिश, छोटी-छोटी, ये बहुत ही अच्छी लगती हैं दही बड़ों में, और दो हरी मिर्ची जिन्हें बारीक चॉप कर लिया है, और साथ ही कटा हुआ हरा धनिया। अब डालेंगे इसके अंदर आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर या लाल मिर्च का पाउडर, जो भी आप व्रत में खाते हो, और एक चम्मच मैं डाल रही हूँ यहाँ पे सेंधा नमक। ये आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं क्योंकि ये साधारण नमक से थोड़ा सा फीका होता है तो थोड़ा सा ज़्यादा ही डालें। अब मैं इसमें डालूंगी एक कप ग्रेट किया हुआ उबला हुआ आलू। इसके डालने की दो वजह है, एक तो हमारे वड़े बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे और दूसरा जो हमारा दही बड़े का बैटर है ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा। अभी जो थोड़ी सी कंसिस्टेंसी आपको पतली पतली दिख रही थी, अब इससे थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। बिल्कुल ये कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए जैसा कि पकौड़े का हम बैटर बनाते हैं, बिल्कुल वैसा ही। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब आपको दिखाती हूँ मैं कंसिस्टेंसी इसकी कैसी है। ये देखिए, ये इस तरह से गिर रहा है, बिल्कुल पकौड़े के बैटर की तरह। अब इस समय आप चाहें तो वन फोर्थ टेबल स्पून यहाँ पे मीठा खाने वाला सोडा डाल सकते हैं, अगर आपको लगता है कि आपके ये जो वड़े हैं ये फूलेंगे नहीं और आप इसको व्रत में खाते हैं तो। तो अब मैं तेल चढ़ा रही हूँ गर्म होने के लिए। मीडियम हॉट ऑयल चाहिए हमें, बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं चाहिए और एकदम धीमा भी नहीं चाहिए, वरना क्या होता है वड़े जो है तेल पी जाते हैं। तो अब ये बैटर है, इसमें से हम थोड़ा सा पोर्शन हाथ में लेंगे। जितने बड़े आपको वड़े बनाने हैं उतना बैटर आप इसमें हाथ में ले लीजिए। देखिए ज़्यादा बड़े नहीं बना रही हूँ मैं, तो साइज़ आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो एक एक करके हम इसमें वड़े डालेंगे। तो तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, बहुत ठंडा भी नहीं है, ठीक ठीक है, मीडियम हॉट ऑयल है। तो एक एक करके वड़े इसमें डालेंगे हम। अब इस समय आप देख सकते हैं एक वड़ा डाल करके कि वो फूल रहा है कि नहीं। जैसे मेरे वड़े डालते ही फूल रहे हैं क्योंकि बहुत अच्छे से मैंने इनको फेंटा था। तो अगर आपके इस तरह से नहीं हो रहे हैं तो एक वड़ा डालने के बाद आप रुक जाइए और खाने वाला मीठा सोडा डाल दीजिए या थोड़ा सा और फेंट लीजिए। लेकिन अगर खाने वाला सोडा नहीं खाते हैं व्रत में तो क्या करें, ये फूल भी नहीं रहे हैं तो चिंता की कोई बात नहीं है। इसका उपाय मैं आपको बाद में बताऊंगी, पहले आप वड़े बना लीजिए। देखिए कितने अच्छे फूल गए हैं। अब इनको हमें जब तक फ्राई करना है जब तक कि ये बाहर से एकदम बढ़िया से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी नहीं हो जाए। तो ये सबसे मेहनत वाला जो काम था ना, ये तो हमारा ऑलमोस्ट होने वाला है। उसके बाद अब ज़्यादा हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है।
dahi vade vrat में बनाएंगे ना तो आपको बिल्कुल व्रत करने का मज़ा आ जाएगा। ये देखिए कितने बढ़िया गोल्डन ब्राउन कलर के हो चुके हैं। तो अब हम इनको निकाल लेंगे तेल से बाहर और दूसरा वाला बैच में बनाऊंगी सारे निकालने के बाद। तो ये देखिए मैंने प्लेट में इनको निकाला और आपको देख के लग रहा है ना मैंने कितना छोटा सा ज़रा सा अमाउंट लिया था बैटर का और कितने बढ़िया फूले फूले बन रहे हैं, बड़े बड़े बन गए हैं खूब। ये वड़े इतने टेस्टी हैं खाने में, इतने बढ़िया हमने इसमें स्पाइसेस डाले हैं। आप चाहें तो इस समय व्रत वाली चटनी बना के इनको ऐसे ही खा सकते हैं, ज़रूरत ही नहीं है आपको दही बड़े के प्रोसेस में आगे जाने की। लेकिन दही बड़ा खाना है तो चलिए पहले मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितने बढ़िया बने हैं। देखिए कितना शानदार लग रहा है ना, आ रहा है ना मुँह में पानी, मुझे तो ऐसा लग रहा है गरम गरम ऐसे ही खा लो। अब इसको मैं आपको दिखाती हूँ ये कितने क्रिस्पी हैं बाहर से। देखिए बाहर से कितना क्रिस्पी और अंदर से देखिए कितनी बढ़िया सॉफ्ट बने हैं, एकदम स्पॉन्जी। ये देखिए कितने स्पॉन्जी है ना, तो ये जाते ही मुंह में घुल जाएंगे आपके। तो बस अब करते हैं बाकी की तैयारियां। मेहनत वाला काम हो चुका है पूरा। तो सबसे पहले अब डाल लेंगे इसको गरम गरम पानी में, थोड़ा सा गरम, ज़्यादा गरम भी नहीं, थोड़ा गरम। लेकिन अगर आपके दही बड़े अच्छे से फूले नहीं है तो आप पानी गरम भी ले सकते हैं। अब मैं इनको भिगोने वाली हूँ लगभग आधे घंटे के लिए, ताकि ये बढ़िया से सौगी हो जाएंगे। अब यहाँ पर बताती हूँ आपको कि अगर आपके दही बड़े फूले नहीं है तो आपको क्या करना है। आप दही बड़े एक दिन बना करके पहले से ही रख लीजिए और इनको रेफ्रिजरेटर में रख दीजिए और पूरी रात के लिए इसको ऐसे भीगे रहने दीजिए। और चाहे तो दही में भिगो सकते हैं। चलिए अब बाकी की तैयारियां कर लेते हैं। ये मैंने लिया है गाढ़ा गाढ़ा एक कप दही और इसको अच्छे से विस्क से मैं फेंट लूँगी। आपके पास विस्क नहीं है तो चम्मच से फेंट लीजिए इसको और बढ़िया से फ्लफ़ी बना लीजिए, ताकि दही बड़े खाने में जो मज़ा आता है ना, जो फ्लफ़ी दही होता है ना, एकदम स्मूथ, तब मज़ा आता है खाने का दही बड़े। ये देखिए कितना बढ़िया हो गया दही। आपने देखा है ना बाज़ार में भी जो हलवाई लोग जो दही बड़े बनाते हैं ना, उसका भी दही बड़ों का कितना बढ़िया दही होता है, ऊपर से सॉफ्ट सॉफ्ट इतना स्मूदी, देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। तो देखिए अब आधा घंटा हो चुका है और दही बड़े मेरे फूल चुके हैं और ये इतने बढ़िया फूल गए हैं, आपको दिख रहा है ना कितने अच्छे से सौगी हो गए हैं और बहुत ही सॉफ्ट ही बने हैं। मैं आपको दिखाती हूँ आप, आपको नेक्स्ट काम क्या करना है। दोनों हथेलियों के बीच में एक दही बड़ा लीजिए और हल्का सा प्रेस कीजिए ताकि एक्स्ट्रा पानी इसमें से निकल जाए। देखिए इतने सॉफ्ट हो गए हैं मेरे दही बड़े कि मैं ज़्यादा ज़ोर से इनको प्रेस भी नहीं कर पा रही हूँ, नहीं तो ये टूट जाएंगे। ऑलमोस्ट टूट से ही गया है, तो अब मैं इसको ज़्यादा नहीं दबाऊंगी वरना ये टूट जाएगा। हल्का सा दबाऊंगी ताकि इसका शेप भी बढ़िया से रहे। देखिए इसका वाला शेप कितना अच्छा है, मैंने ज़्यादा नहीं दबाया है। तो अगर आपके दही बड़े भी इतने सॉफ्ट बने हैं तो ज़्यादा मत दबाइएगा, और थोड़े से हार्ड हो गए हैं तो पूरी रात के लिए रेफ्रिजरेटर में रख दीजिए भिगा करके। तो अब मैं सर्व कर लेती हूँ सॉफ्ट मुलायम दही बड़े एक प्लेट के अंदर, जो कि हमने बनाया है व्रत के लिए स्पेशली। और ये बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं, एकदम गोरे गोरे दही बड़े लग रहे हैं, लग रहे हैं ना बिल्कुल बहुत ही खूबसूरत। तो लीजिए दही बड़े तो मैंने डाल दिए। अब नेक्स्ट प्रोसेस आता है हमारा सॉफ्ट सॉफ्ट दही इसमें डालने का। मैंने व्रत की बहुत सारी recipes और भी अपलोड की हैं अपने चैनल पे, सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।
डोसा, इडली और इसके अलावा आलू वड़ा सब मिल जाएगा आपको। हर रोज़ एक नई वैरायटी बनाइए और मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए। तो दही मैंने इसमें डाल लिया है, ऊपर से सर्व कर लिया और ये अभी से इतने यमी लग रहे हैं। अब मैं डाल रही हूँ इस पर व्रत वाली इमली की चटनी। इमली को पानी में भिगो करके गुड़ के साथ उबाल लीजिए और केवल इसमें सेंधा नमक, लाल मिर्ची अगर खाते हैं तो, और भुना जीरा डाल लीजिए तो ये इमली की चटनी व्रत वाली बन जाएगी। तो इमली की चटनी इसमें ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है, नहीं बनाना चाहते हैं तो आप छोड़ सकते हैं। दही बड़े वैसे भी बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे। अब मैं डाल रही हूँ इसके ऊपर ग्रीन चटनी और ये भी व्रत वाली है। मैंने पिछले वीडियो में इसकी रेसिपी बताई थी, उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो अब दही बड़े लग रहे हैं ना कमाल के, सच्ची सच्ची बताइए आपके भी मुंह में पानी आ रहा है कि नहीं आ रहा इनको देख करके। थोड़ा सा डालेंगे इनके ऊपर भुना जीरा, लाल मिर्ची का पाउडर अगर आप खाते हैं तो, वरना काली मिर्ची का पाउडर डाल दीजिए। अब मैं इनको गार्निश करूंगी कटे हुए हरे धनिए से। आप इसमें अनार के दाने भी डाल सकते हैं। मैंने बहुत ढूंढा, मुझे मार्केट में अनार ही नहीं मिला तो मैं नहीं लेके आई हूँ। अब इसमें डालूंगी ऊपर से ये सेंधा नमक थोड़ा सा। तो अब हमारे दही बड़े बिल्कुल बन के तैयार हो चुके हैं। आपको मैं बताती हूँ कि ये कितने सॉफ्ट और कितने मुलायम है। वाकई में खाने के बाद पता ही नहीं चलेगा। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, पता ही नहीं चलेगा कि ये हमने दाल से बनाया है कि ये व्रत वाले दही बड़े हैं। आप किसी को भी खिलाएंगे कोई बता ही नहीं सकता। तो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। उसी के पास नोटिफिकेशन बेल का आइकन है, उसको ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। हैप्पी नवरात्रा, बाय बाय।